नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh में हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर आज की सुर्खियों पर। प्रदेश में 109 गैर हाजिर डॉक्टरों की सेवाएं होंगी समाप्त, अंतिम नोटिस जारी करने की चल रही है प्रक्रिया। प्रदेश में अब हर वर्ष 1 अप्रैल को बढ़ जाएगा यात्री किराया और माल भाड़ा, सैद्धांतिक मंजूरी मिली। भारत जोड़ो हरिद्वार जिंदाबाद यात्रा के समापन पर हरदा का तंज, बोले भाजपा का बस चले तो विधायक भी निर्विरोध बना दे। करण मेहरा के बयान पर भाजपा का पलटवार, कहा गर्लफ्रेंड कल्चर से कांग्रेस का पुराना नाता। यात्री से ज्यादा किराया वसूली पर एसटीए ने की सख्त कार्रवाई, टैक्सी का परमिट हुआ निलंबित। निजी आयुर्वेदिक तकनीकी कॉलेजों की फीस पर फैसला 6 दिसंबर को समिति की बैठक में लिया गया निर्णय। अमेरिकी कंपनी को मिला उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में सुधार का जिम्मा, प्रदेश में लाएगी विदेशी निवेशक। काशीपुर में शादी के नाम पर किशोरी की सौदेबाजी, 5 लाख में बेचा, दिव्यांग के साथ रहने के लिए किया मजबूर। वीआईपी ड्यूटी से मुक्त होंगे एसडीएम, मुख्य सचिव ने दिए निर्देश, प्रोटोकॉल अफसर किए जाएंगे तैनात। देहरादून में शक्ति नहर में कूदी युवती, अज्ञात वाहन की टक्कर से स्कूटी सवार की हुई मौत। मैनपुरी में शिवपाल यादव बोले, शाक्य नेताजी के शिष्य तो बहू डिंपल के खिलाफ क्यों लड़ रहे हैं चुनाव। अमेठी में दूसरे दिन भी हुई पूर्व मंत्री गायत्री प्रजापति की संपत्तियों की जांच, मकानों की नाप जोख जारी। मायावती का बयान, बोली देश में व्याप्त गरीबी, महंगाई और बेरोजगारी अब चुनावी चिंता नहीं। झांसी में 20 घंटे बाद बरामद हुई आसाराम की अगवा बेटी, दिल्ली बेचने के लिए ले जा रहा था अपहरणकर्ता। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य की शैक्षणिक योग्यता को लेकर दायर याचिका को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने किया खारिज, द्वारिका नाथ त्रिपाठी ने की थी दायर। रामपुर में आजम खान बोले, मैं नहले का जवाब दहले से नहीं बल्कि बीसवें से दूंगा, भौचक्की रह जाएगी भाजपा। देवरिया में मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर ने महिला को घोषित किया मृत, रास्ते में हो गई जिंदा। प्रचार को मैनपुरी आए शिवपाल यादव बोले, हमारा सहयोग लेते तो मुख्यमंत्री होते अखिलेश। मैनपुरी के मोर्चे पर 28 से डटेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ, करखल में पहली चुनावी सभा। और कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर पकड़े गए पान मसाला में मिली 3 करोड़ 93 लाख की गड़बड़ी, टैक्स चोरी का खुलेगा बड़ा राज। सुर्खियों में आज के लिए बस इतना ही। उत्तराखंड uttarPradesh की सभी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh.